अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के साथ sweet egg की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। बहुत ही यम्मी और डिलीशियस सी रेसिपी है, बहुत जल्दी बन जाती है। आप सब लोग ज़रूर ट्राई करिएगा। तो चलिए पहले हम लोग इंग्रेडिएंट्स देख लेते हैं, आज हमें किन किन इंग्रेडिएंट्स का यूज़ करना है। तो चलिए इंग्रेडिएंट्स देख लेते हैं। ये मैंने हाफ ग्लास मिल्क लिया है, ये बॉइल्ड मिल्क है, ठंडा हो चुका है। और ये ड्राई फ्रूट्स लिए हैं, आप लोगों को जो ड्राई फ्रूट्स आप लोगों के पास अवेलेबल हैं आप लोग वो ले सकते हैं, ज़रूरी नहीं है ये ही लें। ये मैंने थ्री टेबल स्पून चीनी ली है, थ्री टेबल स्पून फ्रेश मलाई ली है, थ्री एग लिए हैं। मैंने जितने एग लिए हैं उतनी ही क्वांटिटी में मैंने थ्री टेबल स्पून चीनी ली है और थ्री टेबल स्पून फ्रेश मलाई ली है। ये मेजरमेंट बिल्कुल ठीक है। अगर आप लोगों को ज़्यादा मीठा पसंद है तो आप लोग अपने अकॉर्डिंग चीनी थोड़ी बढ़ा सकते हैं। देसी घी। तो चलिए प्रोसेस की तरफ चलते हैं। हम एक बड़ा सा बाउल ले लेंगे और जो हमने हाफ ग्लास मिल्क लिया था वो हम इसमें ऐड कर देंगे और जो हमने चीनी ली थी वो भी हम इसमें ऐड कर देंगे। अब अच्छे से इसको हमें डिसॉल्व करना है, अच्छे से मिक्स कर लेंगे। सारी चीनी अच्छे से डिसॉल्व हो जानी चाहिए। चीनी अच्छे से डिसॉल्व हो चुकी है तो अब हम इसमें बाकी के इंग्रेडिएंट्स ऐड कर देंगे। जो हमने फ्रेश मलाई ली थी थ्री टेबल स्पून, हम वो ऐड कर देंगे और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि ये क्रीमी फॉर्म में आ जाए। उसके बाद हम बाकी के इंग्रेडिएंट्स ऐड करते हैं। जो हमने ड्राई फ्रूट्स लिए थे मैंने उसे अच्छे से चॉप कर लिया था, बहुत फाइन, और मैं उसको ऐड कर दूंगी इसमें। उसके बाद हम जो हमने थ्री एग लिए थे वो हम इसमें ऐड कर देंगे और सारे एग को अच्छे से इसमें मिक्स करना है। बहुत ही ज़्यादा क्रीमी फॉर्म में ये बन जाएगा। तवे को मैंने गर्म होने के लिए रख दिया है। जैसे ही तवा गर्म हो जाएगा हम फ्लेम को लो कर देंगे। ये मैंने सिक्स टेबल स्पून देसी घी लिया है, थ्री एग लिए थे और सिक्स टेबल स्पून घी लिया है। इस रेसिपी में घी ज़्यादा जाता है। वीडियो को स्किप नहीं करिएगा, पूरी वीडियो लास्ट तक देखिएगा, कोई स्टेप मिस नहीं हो जाए। फ्लेम को मैंने लो कर दिया है। अब हमने जो एग तैयार किया था उसे हम घी में डाल देंगे और इसको पाँच मिनट के लिए हमें ऐसे ही छोड़ देना है, लो फ्लेम पर रखना है, हाई फ्लेम नहीं करनी। अगर हम हाई फ्लेम रखेंगे तो एग जल जाएगा और टेस्ट अच्छा नहीं लगेगा। तो हमें पूरी रेसिपी लो फ्लेम पर ही बनानी है, फ्लेम को हाई नहीं करना। पाँच मिनट हो चुके हैं एग को पकते हुए, तो अब मैं इसको टर्न कर दूंगी और ये दूसरी तरफ से भी पाँच मिनट के लिए हम इसको छोड़ देंगे लो फ्लेम पर, ताकि इक्वली दोनों तरफ से अच्छे से पक जाए। तो मैं इसको भी पाँच मिनट के लिए छोड़ देती हूँ। पाँच मिनट हो चुके हैं, ये दूसरी तरफ से भी अच्छे से पक चुका है। आप लोग देख सकते हैं इसका कलर कितना अच्छा आया है। अब मैं इसको दोबारा से टर्न करूँगी और तीस सेकंड के लिए हाई फ्लेम पर मैं इसको पकाऊंगी ताकि ये इस पर एक अच्छा सा कलर आ जाए। और फिर दूसरी साइड से भी हम तीस सेकंड के लिए इसी तरह पकाएंगे। हमारी डिश तैयार हो चुकी है। मैं आप लोगों को फाइनल लुक दिखाती हूँ। तो ये रहा हमारी आज की डिलीशियस सी रेसिपी का फाइनल लुक। बहुत ही ज़्यादा अच्छी, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनी है। ये मैंने कुछ ड्राई फ्रूट्स बचा लिए थे गार्निशिंग के लिए जो मैंने चॉप किए थे। तो I hope आप लोगों को मेरी आज की डिश, आज की रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी। लाइक करना मत भूलिएगा और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा आप लोगों को कैसी लगी रेसिपी। जल्दी से जाइए ट्राई करिए, मेरे से तो वेट ही नहीं हो रहा है खाने के लिए क्योंकि ये बहुत ही टेस्टी बनी है।
जिन लोगों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि आप लोगों को मेरी आने वाली न्यू वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहें। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मुलाकात होगी। अपना ख्याल रखिए, दुआ में याद रखिए। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। अल्लाह हाफिज़।